नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम कारक प्रकरण भाग 13 में कारक प्रकरण में शेष सूत्रों के बारे में चर्चा करेंगे और आज हम कारक प्रकरण की इतिश्री भी करेंगे। तो आज का जो षष्ठी विभक्ति का शेष सूत्र है वह है कर्तरी कर्मणोः कृति। कर्तरी यानी कर्ता में, कर्मणों और कर्म में कृति कृत प्रत्ययों का योग होने पर षष्ठी विभक्ति होती है। कर्तरी कर्ता, कर्मणोः कर्म, और यहाँ दोनों में षष्ठी विभक्ति का द्विवचन है कर्मणोः। कृति कृत प्रत्यय पर में होने पर कर्ता और कर्म में षष्ठी विभक्ति होती है। वृत्ति में लिखा हुआ है कृत योगे कर्तरी कर्मणि च षष्ठी स्यात्। कृत यानी कृत प्रत्ययों के या कृत प्रत्यांत के योग में कर्तरी अनुक्त कर्ता में एवं कर्म में षष्ठी विभक्ति होती है। अनुक्त कर्ता के बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। उदाहरण के लिए कृष्णस्य कृति ही, कृष्ण की रचना। अब यहाँ पे जो कृति शब्द है वो क्री धातु से तिन प्रत्यय करने पर बनता है। क्री धातु से तिन प्रत्यय करने पर नकार और ककार की इत्संज्ञा होने पर ती शेष रहता है और शब्द बनता है कृति। प्रथमा विभक्ति एक वचन में इसका रूप बनेगा कृति ही। इसके योग में जो यहाँ कर्ता है यानी कृष्ण की रचना, रचना किसकी? कृष्ण की। तो कृष्ण यहाँ पे कर्ता है और यहाँ पर ये अनुक्त कर्ता कहलाएंगे, तो यहाँ पर उनकी उस पे कृष्ण से षष्ठी विभक्ति होगी। जगतः कर्ता कृष्णः, संसार के, जगतः यानी संसार के, कर्ता यानी करने वाले, बनाने वाले, कृष्णः कृष्ण है। यहाँ पर जगतः, यहाँ जो जगत है ये कैसा है? कर्म है, क्योंकि कृष्ण बनाने वाले हैं किसको? संसार को। तो संसार यहाँ पर क्या है? कर्म है। तो जगतः जो यहाँ पर कर्म है वो कर्ता, क्री धातु से तृच प्रत्यय करने पर कर्ता शब्द बनता है प्रथमा विभक्ति एक वचन में। वैसे कर्तरी शब्द बनता है, फिर प्रथमा विभक्ति एक वचन में रूप बनता है कर्ता। रूप चलते हैं फिर कर्ता कर्ता रो कर्ता रहा। तो यहाँ कर्म जो है जगत, उसमें षष्ठी विभक्ति हुई है किसके कारण? क्योंकि यहाँ पे कर्ता जो शब्द है वह क्री धातु से तृच प्रत्यय है, जो कृत तृच प्रत्यय जो है वो कृत प्रत्य प्रत्ययों में गिना जाता है। इसीलिए कृदंत शब्द के योग में यहाँ कर्म जगत में षष्ठी विभक्ति हुई है।
यहाँ षष्ठी विभक्ति समाप्त हुई, अब प्रारंभ होती है सप्तमी विभक्ति। सप्तमी विभक्ति में पहले अधिकरण संज्ञा को करने वाला संज्ञा सूत्र है आधारोधिकरणम। आधार की अधिकरण संज्ञा होती है। किस प्रकार के आधार की अधिकरण संज्ञा होती है उसके बारे में वृत्ति में लिखा हुआ है। कर्तरी कर्तरी कर्म द्वारा तन्निष्ठ क्रियायाः आधारः कारकम अधिकरण संज्ञम स्यात्। यानी कर्ता और कर्म के द्वारा, कर्तरी कर्म द्वारा, कर्ता और कर्म के द्वारा तन्निष्ठ उनमें रहने वाला, रहने वाली क्रियायाः क्रिया का आधार जो आधार है, वह जो कारक है, क्रिया के आधार में जो कारक है उसकी अधिकरण संज्ञा होती है। यानी कहने का मतलब है कि क्रिया का कोई भी आधार हो, चाहे आप साक्षात आधार हो क्रिया का अथवा कोई परंपरा से आधार मानना पड़े, तो उसके जो कर्ता है और उसमें जो कर्म है, जो सॉरी क्रिया का जो आधार जो भी है वो कर्ता और कर्म के द्वारा उसमें रहने वाली जो क्रिया है उसका जो आधार है उसकी अधिकरण संज्ञा होती है। कर्ता और कर्म, यानी हम कोई क्रिया कर रहे हैं, उस हमारी क्रिया का जो भी आधार होगा उस आधार की अधिकरण संज्ञा होगी, क्योंकि क्रिया का स्वयं का आधार कर्ता के या कर्म के आधार के बिना हो नहीं सकता। तो उदाहरण के लिए समझिए, कटे आस्ते चटाई पर बैठता है। कटे का मतलब होता है चटाई, कट का मतलब होता है चटाई, और कटे यहाँ पर सप्तमी विभक्ति, आस्ते यानी बैठता है। तो यहाँ पर आसन पर बैठना है या चटाई पर बैठना है, उसकी क्रिया का आधार कोई ना कोई कर्ता होगा ही होगा। तो उस कर्ता, जो भी कर्ता है जो चटाई पर बैठ रहा है, तो उस कर्ता की क्रिया, बैठने रूपी क्रिया का जो भी आधार है यानी जो चटाई है, उसको उसकी कर्म संज्ञा होगी। तो इस प्रकार क्रिया का साक्षात आधार नहीं, अभी तो परंपरा से आधार लेना लिया है हमने यहाँ पर, क्योंकि क्रिया आसते किसके द्वारा की जा रही है, एक कर्ता के द्वारा। तो कर्ता के द्वारा जो उसकी क्रिया है आसते रूपी, उस क्रिया का जो आधार है कटे, उस आधार की यहाँ पर अधिकरण संज्ञा होगी। अब चूंकि हम जानते हैं जितनी भी संज्ञाएं होती हैं उन सभी संज्ञाओं का कुछ न कुछ फल अवश्य होता है। तो अधिकरण संज्ञा करने का क्या फल होता है? सप्तम्य सप्तम्याधिकरणे च, जो सप्तमी होती है वह सो जो सप्तमी विभक्ति होती है वो अधिकरणे, अधिकरण में आती है। यहाँ पर च शब्द और लिया गया है, इसका अर्थ भी हम बताएंगे।
तो अधिकरणे सप्तमी च, और सप्तमी में और अधिकरण में जो जो हमने अभिक्रिया का आधार बनाया उसको क्या कहेंगे? आधारोधिकरणम, जो पिछला सूत्र था उसकी अधिकरण संज्ञा की हमने। जितना भी क्रिया का अथवा कर्म का जो भी आधार होगा उसमें क्या होगी, उसको क्या कहा जाएगा? अधिकरण कहा जाएगा। और उस अधिकरण में क्या होगा? सप्तमी विभक्ति होगी। अब जो आधार है वो तीन प्रकार के बताए गए हैं, औपश्लेषिको वैषयिक वैशेषिका अभिव्यापकश्चेत्याधारस्त्रिधा। औपश्लेषिक, वैषयिक और अभिव्यापक, ये तीन प्रकार के आधार बताए गए हैं और उनके उदाहरण भी दिए गए हैं। कटे आस्ते स्थाल्यां पचति मोक्षेच्छास्ति सर्वस्मिन्नात्मास्ति। अधिकरण में सप्तमी विभक्ति होती है। अब यहाँ पर सूत्र में च शब्द भी पढ़ा गया है, इसके लिए कह रहे हैं कि दूर और समीप वाले अर्थों में भी सप्तमी विभक्ति होती है। हमने ये कल ही पढ़ लिया था। वनस्य दूरे अंतिके वा, चूँकि ये इसमें शामिल है तो हमने इस नियम को अलग से ही कल बता दिया था। तो यहाँ पे दूरे और अंतिके शब्द में हमने सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया है। अब जो तीन प्रकार के आधार हैं, पहला है औपश्लेषिक, दूसरा है वैषयिक और तीसरा है अभिव्यापक। आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण, आपको याद रखना पड़ेगा कि आधार कौन-कौन से होते हैं, तीन, उनका नाम और उनके उदाहरण। औपश्लेषिक आधार क्या कहलाता है? उप का अर्थ होता है समीप में और श्लेष का मतलब होता है चिपकना। अब चिपकना कैसा? ऐसा चिपकना दो वस्तुओं का जिनको अलग किया जा सकता है। तो ऐसी जो दो वस्तुएँ जो साथ रहती हैं जिनको अलग किया जा सकता है, उनमें जो संबंध पाया जाता है उसे कहते हैं संयोग संबंध। तो संयोग संबंध के द्वारा किसी वस्तुओं का आपसी मिलान होना श्लेष कहलाता है। उप का मतलब है समीप। अब यहाँ पर इकक प्रत्यय से उप की वृद्धि होकर ककार की संज्ञा होने से किति चक से आधी वृद्धि होती है और उ में वृद्धि होकर बनता है औ, तो शब्द बनेगा औपश्लेषिक। अर्थात जहाँ आधार और आधेय के साथ संयोग आदि संबंध हो वह औपश्लेषिक आधार कहलाता है। अब ये आधार और आधेय क्या होते हैं? आप जिस वस्तु पर बैठ रहे हो या आपकी क्रिया का जो कोई भी आधार है, आपके चलने का आधार, आपके रहने का आधार, आपके बैठने का आधार, आपके लिखने का आधार, ऐसा मान लीजिए, तो जो जो भी आपके आधार हैं, जैसे बैठने का आधार हो गई चटाई और उस पर बैठने वाले कौन हैं? आप। तो आप और चटाई के बीच जो संबंध है वो आधार आधेय संबंध है। बैठने का जो कट है वह आधार कहलाएगा और जो आप होंगे वो आधेय कहलाओगे। तो आप दोनों के बीच जो संबंध होगा वह संयोग संबंध कहलाता है।
काफ़ी बड़े और अच्छे इंटरव्यूज़ में ये पूछा भी जाता है कि आप अभी किसी कुर्सी पर बैठे हैं तो आप किस संबंध से बैठे हैं, समवाय संबंध से, संयोग संबंध से अथवा और किसी संबंध से। तो ऐसा संबंध जहाँ पर दो वस्तुएँ आपस में चिपक रही हैं, पर चिपकना ऐसा जिनको पृथक किया जा सकता है, वह संबंध संयोग संबंध कहलाता है। तो आधार और आधेय के बीच भी संयोग संबंध होता है और यही संयोग संबंध आपका औपश्लेषिक आधार कहलाता है। उदाहरण बता ही दिया आपको, कटे आस्ते। यहाँ कट का बैठने वाले के साथ संयोग संबंध है, अतः कट औपश्लेषिक आधार है। इसी प्रकार और आपको पता ही है कि जो आधार है उसमें सप्तम्य अधिकरणे च, अधिकरण में जो अधिकरण आधारोधिकरणम, आधार की ही अधिकरण संज्ञा होती है और सप्तम्य अधिकरणे च सूत्र से अधिकरण में सप्तमी विभक्ति होती है। तो यहाँ पर आधार क्या है? कट, कट की अधिकरण संज्ञा होगी और फिर उसमें आएगी सप्तमी विभक्ति, तो कट का सप्तमी विभक्ति बनेगा कटे। एक उदाहरण और दिया इसका, स्थाल्याम पचती, कि स्थाली में पकाता है। पचती का मतलब होता है पकाना और स्थाल्याम का मतलब होता है स्थाली में। स्थाली होती है थाली, थाली में भोजन पकाने के लिए यहाँ प्रयोग किया गया है। तो स्थाल्याम पचती यहाँ पर भी सामीप्य संबंध के कारण औपश्लेषिक आधार माना जाता है और इसीलिए यहाँ पर स्थाली में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। दूसरा है आधार वैषयिक आधार। विषयकृतो वैषयिकः, विषय से संबंधित, विषयता संबंध से जब किसी को आधार माना जाता है तो वह वैषयिक आधार होता है। ये जो आधार है यह बौद्धिक आधार है, यानी किसी की इच्छा है, किसी की लड्डू खाने की इच्छा है, किसी की पढ़ने की इच्छा है, किसी की संगीत सुनने की इच्छा है, तो इस प्रकार की जो इच्छाएँ हैं वो कैसी है? विषयता संबंध है, उनका विषय से संबंध है। तो विषय से संबंध जो आधार होगा वो वैषयिक आधार कहलाएगा। ये आधार बौद्धिक आधार है। इसका उदाहरण है मोक्षे इच्छा अस्ति, मोक्ष में मोक्ष विषयक इच्छा है उसकी। तो यहाँ पर विषयकता, इच्छा और जो मोक्ष है इन दोनों में विषयता संबंध है। तो इस विषयता आधार के कारण यहाँ मोक्ष में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। अभिव्यापक आधार, जहाँ आधार के प्रत्येक अवयव में आधेय की सत्ता विद्यमान हो वहाँ अभिव्यापक आधार समझना चाहिए। जैसे आधार है आपका पूरा जगत, या आधार है आपका तेल, तिल तिल। जो तिल है आपका आधार, उसमें जो आधेय है तेल, उसकी पूरे हर एक तिल के अंदर उसकी सत्ता है। तो जैसे आत्मा है, सभी जगह रहती है, सभी तिलों में तेल रहता है। इस प्रकार के जो उदाहरण हैं, उनमें उन, वह अभिव्यापक आधार के अंतर्गत आते हैं। अभिव्यापक का मतलब व्याप्त रूप से, व्यापक रूप से उसी के अंदर वह चीज़ रहे। तो आधार के अंदर जब आधेय प्रत्येक उसमें विद्यमान हो, उसकी सत्ता विद्यमान हो, तब वहाँ पर अभिव्यापक आधार होता है। यथा तिलेश, तिलेषु तैलम, तिलों में तेल है और सर्वस्मिन आत्मा अस्ति, सभी जगह आत्मा विद्यमान है। अगला सूत्र है यस्य च भावेन भावलक्षणम। भाव का मतलब होता है क्रिया। तो जिस प्रसिद्ध क्रिया से, इस सूत्र का सामान्य अर्थ है जब एक क्रिया चल रही हो, उस क्रिया के अंतर्गत ही जब दूसरी क्रिया हो जाती हो, तो वहाँ पर क्रियावान से सप्तमी विभक्ति होती है। जैसे गोषु धुयमानासु गतः, जब गाय दुही जा रही थी तब वो चला गया। किसी व्यक्ति ने पूछा कि वह कब गया, तो एक क्रिया जब चल रही थी उसी समय वह दूसरी क्रिया हो गई। तो जो क्रियावान था, जो जिस समय जो क्रिया चल रही थी उस सम, उसमें सप्तमी विभक्ति लगती है। गोषु दुह्यमानासु गतः, जब गाय दुही जा रही थी तब वह चला गया। तो उसके जाने की क्रिया और गाँव गायों के दुहे जाने की क्रिया साथ साथ हो रही थी। जो प्रथम क्रिया चल रही थी, जो क्रियावान था, उसी में सप्तमी विभक्ति आती है। अगला है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सूत्र, यतश्च निर्धारणम। निर्धारणम, अब निर्धारण शब्द का अर्थ क्या होता है कि कोई भी एक समुदाय है, उसमें से किसी एक को आपको उत्कर्ष बताना है किसी एक का, या फिर आपको उसका अपकर्ष बताना है, यानी यानी बहुत श्रेष्ठ हो अथवा वो निकृष्ट हो, तो प्रसिद्ध हो अथवा कुख्यात हो, बहुतों में से किसी एक को इस प्रकार का बतलाना हो, अलग से उसका निर्देश करना हो, तो उसे कहते हैं निर्धारण करना। तो जाति, गुण, क्रिया अथवा संज्ञा के द्वारा किसी समुदाय विशेष में किसी एक को उत, का उत्कर्ष बताना हो अथवा उसका अपकर्ष बताना हो, जब इस प्रकार का निर्धारण करना हो तो उस समुदायवाचक शब्द से षष्ठी एवं सप्तमी विभक्ति प्रयुक्त की जाती है। अब इस सूत्र में से परीक्षाओं में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं? पहला प्रश्न तो ये पूछा जा सकता है कि निर्धारण क्या होता है, या ये साक्षात्कार में भी पूछे जा सकते हैं इस प्रकार के प्रश्न। दूसरा कि यतश्च निर्धारण सूत्र के द्वारा किस प्रकार के समुदायों में से किसी एक को उत्कृष्ट बताया जाता है। तो वो समुदाय क्या है? जाति का, गुण का, क्रिया अथवा संज्ञा का। संख्या में किसी का भी नाम हो सकता है। और तीसरा है कि इसमें सतष्ट निर्धारणम सूत्र के साथ साथ में साथ में के प्रयोग से कौन सी विभक्तियाँ होती हैं? तो षष्ठी एवं सप्तमी। अब इनके उदाहरण देखिए। जाति का उदाहरण, जाति मनुष्य जाति, पशु जाति, पुरुष जाति, स्त्री जाति, इस प्रकार से। नृणाम नृषु वा ब्राह्मणः श्रेष्ठः। जो मनुष्य जाति है उसमें से नृणाम में षष्ठी, नृषु में सप्तमी, उसमें ब्राह्मण श्रेष्ठ है। तो यहाँ जो समुदायवाचक शब्द है नृणाम और नृषु, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, मनुष्याणाम मनुष्येषु वा ब्राह्मणः अथवा क्षत्रियः शूरतमः, क्षत्रिय शूरतम होते हैं। तो यहाँ पर तम प्रत्यय का प्रयोग किया भी जाता है या फिर नहीं भी किया जाए तो भी कोई नहीं, बस श्रेष्ठ बताना है किसको, जैसे ब्राह्मणों को श्रेष्ठ बताया अथवा क्षत्रियों को शूर बताया। तो नृणाम और नृषु, इन नृणाम में षष्ठी और नृषु में सप्तमी विभक्ति है। ये कैसे है? समुदायवाचक शब्द हैं। तो समुदायवाचक शब्दों में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। गुण का उदाहरण देखिए, गवाम गोषु वा कृष्णा बहुक्षीरा। बहुत सारे गायों में जो काले रंग की गाय हैं वह बहुक्षीरा यानी बहुत अधिक दूध देने वाली है। गुण बताया जा रहा है कि वह बहुत अधिक दूध देने वाली है। जिस समुदाय में से उनको पृथक किया गया है उस समुदायवाचक शब्द में षष्ठी एवं सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। अब क्रिया है, ये क्रिया में पटु दिया गया है जो गुण का उदाहरण है। यद्यपि आप ये देख लीजिएगा, ये यहाँ जो मैत्रा छात्रे छात्राणाम छात्रेषु व मैत्री पटु, ये पटु एक गुण है, ये गुण का उदाहरण होना चाहिए था, यहाँ ये क्रिया का उदाहरण गलत दिया गया है। आ, तो इसमें हम कर सकते हैं छात्राणाम छात्रेषु व धावन शीघ्रः, कि जो दौड़ने वाले हैं वो शीघ्र, गच्छताम गच्छत्सु वा धावन शीघ्रः, इसको उदाहरण को आप इस तरह से लिख सकते हैं, गच्छताम गच्छत्सु वा धावन शीघ्रः।
कि गच्छताम यानी चलने वालों में या गच्छत्सु भी चलने वालों में, दौड़ने वालों में या सॉरी चलने वालों में जो दौड़ने वाले हैं वो शीघ्र हैं। ये क्रिया का उदाहरण है। ये जो उदाहरण दिया छात्राम छात्र छात्राणाम छात्रेषु व मैत्रः पटुः, यह उदाहरण गुण का हो सकता है और संज्ञा का भी हो सकता है कि ये छात्र और छात्रेषु क्या है, संज्ञा संज्ञा है ना, तो ये संज्ञावाचक समुदाय है यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें इसका उदाहरण भी हो सकता है। जो क्रिया का उदाहरण है वो यह है। क्रिया का उदाहरण है गच्छताम गच्छत्सु वा धावन शीघ्र, चलने वालों में दौड़ने वाले शीघ्र हैं। अब आज के जो आ, इसके साथ ही आपका ये कारक प्रकरण समाप्त हो गया है और अब जो आज के अभ्यास प्रश्न है वो है आधारस्य संज्ञा का भवति, आधार की कौन सी संज्ञा होती है, आधारः कतिविधः, आधार कितने प्रकार के होते हैं, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वषट योगाच्च जो सूत्र है इस सूत्र की आपको व्याख्याकार या व्याख्या करनी है। अधिशींग स्थासाम कर्म सूत्रेण कस्य आधार संज्ञा भवति। अधिशींग स्थासाम कर्म सूत्र जो हमने द्वितीय विभक्ति में पढ़ा था उसमें किसकी आधार संज्ञा की गई है। मह्यम दधि रोचते, मुझे दही अच्छा लगता है। वाक्यस्मिन, इस वाक्य में संप्रदान संज्ञा कस्य अभवत, किसकी संप्रदान संज्ञा हुई है। इन प्रश्नों के उत्तर आपको करने हैं और व्हाट्सएप पे शेयर करने हैं। आज कारक प्रकरण यहीं समाप्त होता है। हम अगले वीडियो में अपने किसी और विषय पर या नई पुस्तक के विषय में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।